Hello dear students and all respected viewers, myself Pritam sir and now we will see, understand and write 4 तो dear students, आज हम maths में, first standard के maths के subject में देखेंगे 4 4 को हमें understand करना है and उसको लिखना सीखना है, उसको write करना सीखना है तो यहाँ पर हमारे teddy bear देखो, जब हमने first lesson लिखा था तो उसमें हमारा teddy bear कितना था? 1 था, then second वाले में वो 1 and 2 हो गया, third वाले में कितना हुआ, 1, 2 and 3 हुआ, अब कितना हो गया, 1, 2, 3, 4 हो गया तो मारे कितने teddy bear हैं यहाँ पर? 4 teddy bear हैं, कितने teddy bear हैं? 4 teddy bear तो इन 4 teddy bear को हमने देख लिया है और इसके बाद हमें आज यहाँ पर 4 समझना भी है और लिखना भी सीखना है तो आईए अब यहाँ पर हम देखते हैं तो 3 and 1 make 4, क्या लिका है रहा है? 3 and 1 make 4 अगर 3 objects पहले से दिये हुए हैं, 1 add कर दिया हमने उसमें तो हमारा कितना object हो जाएगा? 4 object हो जाएगा तो previously हमने क्या पढ़ लिया? 1, 1 इस तरीके से बना था then 2, then 2 half circle हमने लिया था तो हमारा क्या बन गया था? 3 बन गया था और यहाँ पर हम देखेंगे 4 तो 1, 2, 3, 4 तो आप यहाँ पर हम देख सकते हैं कि अगर finger से हमें वो दिखाना है तो हम कैसे दिखाएंगे? इस तरीके से 4 दिखाएंगे तो हमारे fingers कितने हैं? 1, 2, 3, 4 fingers हैं और इसको हम लिखते कैसे हैं? 4 को इस तरीके से लिखते हैं आप इस देख सकते हैं जहाँ पर मैं underline कर रहा हूँ वो इस तरीके से हम 4 लिखते हैं और 4 की spelling क्या होगी? F, O, U, R क्या होगी? F, O, U, R तो dear students आपने पूरे alphabet बहुत बार पढ़ लिए हैं A to Z spelling भी देख ली है तो F, O, U, R इसे भी आप learn कर लीजिए F, O, U, R, 4 इसके पहले 1 की spelling क्या थी? O, N, E, 1 2 की spelling क्या थी? T, W, O, 2 3 की spelling क्या थी? T, H, R, E, 3 अब हमारी 4 की spelling क्या है? F, O, U, R, 4 तो कितना easy है न, dear students तो यह हो गया हमारा 4 अब यहाँ पर हम objects को count करते हैं तो यह आपको water bottle दिखाई दे रहा है है कि नहीं? जो आप school में लेके लेके जाते हो तो यह water bottle है अब water bottle कितने है? तो 1, 2, 3, 4 कितने water bottle है? 4 यह क्या है हमारी tiffin पता है न, books ले जाओ चाहे न, लेके जाओ लेकिन water bottle और tiffin जरूरी है लेके जाना और ममी पाबा कोई बूलो कि हमें water bottle एदम नहीं वाली चाहिए और tiffin भी अच्छी वाली और हमें daily ले जाना है वो तो अब यहाँ पर हम tiffin को count करते हैं तो 1, 2, 3, 4 कितने tiffin है? 4 tiffin है 4 water bottle and 4 tiffin तो अब यहाँ पर क्या कह रहा है? draw 4 beds अब फिर से यहाँ पर हमें जो मनका था उसे यहाँ पर कह रहा है कि draw करो तो मनका किस तरीक से होता है? round color, round shape का होता है हमने देखा था तो हम यहाँ पर उसे क्या करते हैं? draw कर देते हैं तो मारा हो गया 1, 2, 3, 4 तो हमने कहा कि हम मनका जो bits से उसको यहाँ पर बना दी और तो यह भी हमारा complete हो चुका है जो हमारा object था कि 4 water bottles for tiffin और हमारा अब यहाँ पर 4 जो bits से वो भी हमने क्या कर दिये हैं? draw कर दिये हैं अब यहाँ पर जो कुछ lines दी हैं उसको हम पढ़ते हैं तो क्या कह रहा है? 4, 4, 4 a car has a wheels for will you please shut the door? 4, 4, 4 a car has wheels for will you please shut the door? तो इस तरीके से rhythm में ram में बिठा करके 4 को count कराया गया है तो इसको properly आप पढ़िए इसमें 4 की जो spelling है F-O-U-R F-O-U-R है ना? तो 4, 4, 4 a car has a wheels for एक जो car होती है जो गाड़ी होती है उसमें कितने wheels होते हैं? कितने पई होते हैं? 4 wheels होते हैं will you please shut the door? तो क्या आप दर्वाजा बंद कर दोगे? तो दर्वाजा खुला हुआ रहता है घर में या स्कूल में तो हम उसको बंद कर देते हैं तो इस तरीके से हमने understand किया 4 को और अब लिखना सिखेंगे 4 को तो आईए उसके पहले एक और activities दी हुई है वाव यह तो देखेर के मुह में पानी आगया होगा आप लोगों के activity के नाम पे देखो क्या क्या दिया हुआ है है ना ice cream दिया हुआ है then chocolates दिये हुए हैं और यहां पे जो lollipop है वो दिया हुआ है पट इसमें वो stick नहीं दिया हुई है या फिर आप देख सकते हैं कि कुस्त है तो इसमें हमें क्या करना है कि four color करना है जो ice cream है वो four ice cream को में color करना है तो कौन से color का ice cream चाहिए आपको तो आपको strawberry color या फिर यही color रहने देते हैं हम ice cream के लिए बागी सब के लिए हम change करेंगे तो four ice cream को मैं करना है तो मैंने ये one को कर दिया one ice cream क्या हो गया हमारा colored हो गया ठीक है फिर उसके बाद second ice cream भी मैंने क्या कर दिया है यहाँ पे colored कर दिया है तो dear students और जो respected parents भी साथ में देख रहे हैं तो अगर hard copy है तो वो ने तो अगर आपको ये PDF e-book चाहिए तो आप हमें contact कर सकते हैं तो ये PDF e-book भी हम आपको दे देंगे तो इसमें बच्चों से इस तरीक से practice कराईए और ये हो गया one ice cream, two ice cream ये हमारा था third ice cream भीने की three ice cream और ये अब हमारा हो गया fourth ice cream तो कितने ice cream हो गया one, two, three, four ice cream तो ये four ice cream हमारे क्या हो गये colored हो गये है अब यहाँ पे जो हमारा lollipop है तो उसको भी color कर देते हैं तो उसके लिए हम color थोड़ा सा change कर लेते हैं थोड़ा सा orange type ले लेते हैं तो इसको हमने का कर दिया? तो ये हमारा one है की नहीं? आप देख सकते हैं ये हमारा one हो गया then ये two हो गया आप इसे जले भी भी कह सकते हो लेकिन जले भी थोड़ी सी और अलग होती है तो ये लॉलिपॉप बस इसमें stick नहीं stick भी लगा दो आप तो इसके बाद two हो चुके हैं और ये हमारा क्या हो जाएगा? third one है तो ये हो गया हमारा three then हमने जो fourth one था उसको भी हमने color कर दिया है ये हमारा क्या हो गया? coloring वाला काम हो गया इसको भी हमने color कर दिया one, two and three and four अब बचा हमारा chocolate तो chocolate हमें कैसा चाहिए? chocolate हमें red ही ज़्यादा अच्छा लगता है ना? तो हम red रख लेते हैं विए chocolate color वाला तो नहीं है तो हम red color से ही chocolate को color कर देते हैं तो ये one chocolate ये two chocolates ये three chocolates और इसको काम करते हैं इसको करते हैं ये four chocolates तो हमारे four chocolates भी color हो गया है तो हुरे हमारा काम हो गया जो coloring करना था तो हमने one ice cream, two ice cream, three ice cream, four ice cream one lollipop, two lollipop, three lollipop, four lollipop और यहाँ पर हमारा one chocolate, two chocolate, three chocolate, four chocolates तो यह chocolates हमने color कर दिये हैं तो यह हो गया हमारा जो भी activity था वो complete अब हम सिखेंगे कि four हमें कैसे लिखना है तो यह जो भी dots आपको दिखाई दे रहे हैं इन dots को आप क्या करो पैंसिल ले करके यह color वाले से ही इसे हम dots को हम क्या करेंगे, मिला देंगे, join कर देंगे तो हमारा four बन जाएगा तो इसे join करते समय देखिए, एक हम क्या करेंगे slanting line ले लेंगे, है ना, एक ऐसे आड़ी से रेखा फिर हमारा एक horizontal line ऐसा बन जाएगा फिर एक vertical line ले लेंगे, तो हमारा बन गया four फिर same हम करेंगे, एक हमारा ऐसे slanting line एक vertical line ऐसे और एक horizontal line ऐसे तो हमारा क्या बन गया, four तो देखिए, एक आड़ी रेखा हमने ले ली, एक इदम सीधी से रेखा ले ली और एक ऐसे नीचे से ले ले ले, हम तो हमारा बन गया four तो जो dots हैं, उसको हम मिला देंगे और dots को मिला देने के बाद हमारा बन जाएगा four तो dear students, बहुत easy है, ये excellenting line, vertical line, then horizontal line तो हमारा four बन जाएगा तो आप भी इस four को बनाने की practice करिए इस dots को ही join कर दीजी, तो हमारा four बनेगा और उसके बाद जो नीचे practice करने दिया है तो वहाँ पर भी, एक slanting line, फिर एक vertical line vertical line काफी बड़ी होगी, तो एक काम करता हूँ मैं हटा देता हूँ, ये जहां से ये end हुआ था, ये फिर start हुआ था, वहीं से एक हमारा वर्टिकल लाइन, इसको थोड़ा नीचे क्या करना है हमें, यहां पर join करना है इसको थोड़ा नीचे तक लाना है, और फिर यहां से एक horizontal line काफी देनी है, तो हमारा बन गया four, तो एक slanting line, vertical line, horizontal line four, slanting line, vertical line, ठीक है, और इसके बाद एक horizontal line, तो हमारा बन गया four, तो यह इस तरीके से आपको four बनाना है, तो I hope dear students, आप लोग बहुत easily इस four को बना लोगे, क्योंकि बहुत easy है, कुछ भी इसमें ऐसा hard नहीं है, तो बहुत अच्छे तरीके से आप बनाओ, और जो spelling की बात करों, तो इसकी spelling हमारी क्या होगी, तो इसकी spelling हमारी है, F-O-U-R, four, F-O-U-R, four, तो इस तरीके से इसकी spelling भी write down करिए, और इसे learn भी करिए, और यह जो भी box या जो भी activities दी हुई है, सभी को आप complete करिए, तो I hope आपको यह जो lesson है, understand and write for, बहुत easily आपको समझ में आ चुका होगा, तो यह वीडियो अच्छी लगी है, तो इसे like करिए, अपने दोस्तों में इसे share करिए, वीडियो पे आप नए हैं, या फिर आप ही तक आपने subscribe नहीं किया है channel को, तो channel को subscribe कर लीजिए, हम next वीडियो में मिलेंगे, जहाँ पे हम नया topic सीखेंगे, तब तक के लिए goodbye and take care.